अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग करने जाएंगे review with pros and cons infinix note 12 vip का। अब ऑलमोस्ट एक महीना से ऊपर गुजर गया इस फ़ोन के साथ। वैसे तो हम लोगों ने इस फ़ोन के साथ जो है ना बहुत सारे comparison ऑलरेडी इस रेंज की डिवाइसेस के साथ किए हुए हैं, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज हैं, तो आपको आज की इस वीडियो के बाद अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या आपको पचास हज़ार रुपये से ऊपर इस फ़ोन को कंसीडर करना चाहिए कि ना, नहीं करना चाहिए, क्या वो अच्छी चीज़ें हैं और क्या वो कॉम्प्रोमाइज्ड प्रोडक्ट्स हैं जो कि आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल रही है। तो आज की इस वीडियो के बाद आप डिसाइड कर पाओगे कि ये फ़ोन कैसा है कैसा नहीं। छोटी सी वीडियो होने वाली है क्योंकि comparison बहुत डिटेल डिटेल में अवेलेबल है। वीडियो कहीं भी हेल्पफुल लगती है, स्टिल कंफ्यूज हो इस फ़ोन को अगर आप किसी फ़ोन के साथ कंपेयर करने के लिए, do let me know in comment section. और वीडियो अगर पसंद आती है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, स्पेक्स आपकी स्क्रीन पर आ रही होंगी क्योंकि रिव्यू में स्पेक्स तो बतानी नहीं है, मैंने अपना एक्सपीरियंस बताना है। तो सबसे पहले जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, yes it is a good build quality. Rear पर आपको फ्लोराइड एजीसी टाइप की ग्लास बिल्ड क्वालिटी मिलती है। आ, थोड़ा सा ये कि स्क्रैच कम पकड़ता है, ऑल्दो मैट फिनिशिंग में है, एक दो कलर्स भी infinix ने इंट्रोड्यूस करवाए हैं, बट ये जो बड़ा सा कैमरा मॉड्यूल है ये एक डिफरेंट वाइब जरूर इस फोन को प्रोवाइड करता है। उसके साथ साथ ही एक ट्रेंडी डिज़ाइन है जो कि बॉक्सी डिज़ाइन है, इन हैंड फील भी अच्छी लगी और जो बटन प्लेसमेंट्स हैं और साथ के साथ जो वॉल्यूम रॉकर कीज़ हैं। अब एक महीना हम लोगों ने यूज़ किया है, कहीं भी हमें जो है ना वो कलर उतरता हुआ फील नहीं हुआ। तो यहाँ पर डिज़ाइन और जो बिल्ड है वो अच्छा नज़र आया। Seven point eight and nine M M के थिकनेस, वन नाइन्टी नाइन ग्राम का हमें जो है ना आ, वो कुछ वेट देखने को मिलता है। वेट इंप्लीमेंट भी मुझे अच्छा लगा। हाँ, अगर हाथ आपके थोड़े छोटे हैं तो आपको ज़रा चौड़ा फ़ोन फील होने वाला है, जैसे कि आप देखेंगे कि भाई जो हाथ में ना चौड़ा लगता है, लेकिन ओवरऑल वेट इंप्लीमेंट और बाकी सारी चीज़ें जो है ना बिल्ड क्वालिटी के साथ मुझे अच्छी लगी है। कुछ चीज़ें मिसिंग भी हैं, जैसा कि आईपी रेटिंग हमें कुछ Xiaomi के फ़ोन में मिल जाती है, इस फ़ोन में नहीं मिलती, बट ये एक अलग चीज़ है, किसी को चाहिए होती है किसी को नहीं चाहिए होती, बट कंपनी की तरफ से यहाँ पर कोई भी आईपी रेटिंग मेंशन नहीं है। डिज़ाइन के हिसाब से ये फ़ोन मुझे अच्छा लगा है, लेकिन अगर मैं डिस्प्ले की बात करता हूँ तो येस इंप्रूवमेंट ज़रूर है, refresh रेट और touch sampling, और साथ के साथ ये जो हमें जो टेन बिट कलर की सपोर्ट मिलती है ना, ये हमें ठीक देखने को, वन बिलियन कलर्स की जो है ना सपोर्ट, ये एक अच्छी चीज़ infinix ने डाली है। ऑल्दो अभी भी मेरे हिसाब से जो पंच होल का कटआउट है इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है और थोड़े से यूआई के कलर्स के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। जैसे कि हम सैमसंग और बाकी कुछ यूआई के अंदर देखते हैं ना, तो कलर थोड़े से आई प्लीजिंग लगते हैं, infinix के ज़रा ना फीके फीके कलर लगते हैं। AMOLED हो या अगर आईपीएस पैनल हो, कुछ ज़्यादा डिफरेंसेस फील होने वाले नहीं है। लेकिन ओवरऑल इस डिस्प्ले के साथ मेरा जो एक्सपीरियंस है वो ठीक रहा है। लेकिन यहाँ पर कोई भी गोरिल्ला ग्लास की जनरेशन नहीं है, ये चीज़ मैंने मिसिंग पाई है इस फ़ोन के साथ। अगर यहाँ गोरिल्ला ग्लास फाइव होता तो मेरे हिसाब से थोड़ी सी चीज़ बेटर हो सकती थी। बाकी ओवरऑल जो इंडोर लाइट के विजुअल एक्सपीरियंस है वो भी ठीक निकल कर आते हैं। साथ के साथ जो डिस्प्ले का साइज़ है वो भी कंफर्टेबल, अ, डिस्प्ले का साइज़ रखा गया है यहाँ पर। सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का है, AMOLED है, टेन एटी पी का रेजोल्यूशन है, आपको जो है वो थ्री सिक्सटी हर्ट्ज़ का touch sampling मिलेगा, जो कि मुझे अच्छा लगा इस फ़ोन के अंदर। गेमिंग करते हुए भी टचिंग, टच का जो मिसिंग है वो मुझे नज़र नहीं आया।
OTT platforms की सपोर्ट भी मिलती है, मतलब आप एच डी रेजोल्यूशन पर जो है ना वो देख सकते हैं OTT platforms को भी। ये भी मुझे थोड़ा सा प्लस पॉइंट लगा है infinix के फ़ोन को। लेकिन इस प्राइस पॉइंट में अगर देखा जाए तो पीक brightness निट्स, जो डे लाइट की विजिबिलिटी है, वहाँ मुझे थोड़ा थोड़ा कभी कभी ऐसा लगा कि कॉम्प्रोमाइज़ है, क्योंकि यहाँ पर भाई 700 का पीक पीक brightness निट्स है और हमने Xiaomi की या Realme की कुछ डिवाइसेस देखी हैं जो कि हमें 800 से ऊपर या हज़ार ग्यारह सौ का पीक brightness निट्स अवेलेबल करती हैं, जो कि जो है वो थोड़ा सा ब्राइटर भी होंगी और उसके साथ साथ एच डी आर नहीं मिलता पचास हज़ार में, ये एक बहुत बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ है। Like H D R content consume करना हो तो आपको जो है ना इस फ़ोन को बिल्कुल भी कंसीडर नहीं करना चाहिए, I think नहीं करना चाहिए। हाँ, जो आपको ये जो टेन बिट कलर की सपोर्ट है ये थोड़े से विजुअल एक्सपीरियंस को बेटर कर देता है। बाकी ओवरऑल डिस्प्ले से भी कुछ ज़्यादा शिकायत नहीं होगी, ओके है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है और इस रेंज के अंदर रेडमी भी जो है ना वो अपने इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं देता, ऑल्दो सैमसंग के या आपको जो रियलमी के फ़ोन मिलते हैं, ओप्पो के भी हो गए, उनके अंदर आपको इन डिस्प्ले मिलते हैं, उनके डिस्प्लेस थोड़े से आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर की वजह से ज़रा पसंद आएंगे। बाकी इसका जो बेजल्स है वो भी मुझे ठीक देखने को मिला है। बट अगर परफॉर्मेंस की बात करता हूँ भाई, परफॉर्मेंस में मुझे ये फ़ोन पचास हज़ार रुपये की प्राइस को जस्टिफाई करता हुआ नज़र नहीं आया, because Infinix Note 12 G96 पैंतीस हज़ार के अराउंड है, वहाँ भी आठ जी बी का रैम है, यहाँ भी आठ जी बी का रैम है, बस यहाँ पर दो सौ छप्पन जी बी का स्टोरेज आपको मिलता है। लेकिन जो स्टोरेज टाइप है वो U F S two point one का स्टोरेज टाइप है, ऑल्दो पाँच जी बी की एक्सटेंडेबल रैम भी मिलती है, बट ये जो एक्सओएस ऑपरेटिंग सिस्टम में भर भर के ब्लॉटवेयर्स या जो ऐड मिलते हैं ये बहुत एनोइंग होते हैं, यूज़र एक्सपीरियंस इससे बेहतर नहीं होता। Infinix को इस चीज़ को ऑप्टिमाइज करने की ज़रूरत है। MediaTek Helio G96 तीस हज़ार रुपये से चालीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर बहुत सारी डिवाइसेस मिल रहा है, तो ये एक माइनस पॉइंट होगा कि पचास हज़ार के प्राइस प्राइस पॉइंट पर जी नाइन्टी सिक्स बहुत कम लोग जो है वो कंसीडर करते हैं। ऑल्दो जो day to day casual usage है वो इस फ़ोन का ठीक है, जैसा कि in RAM memory, application loading time. लेकिन भाई जहाँ पर इशू आता है वो ये है कि ये फ़ोन जो है ना अगर आउटडोर आप कहीं पर यूज़ कर रहे हो और गर्मियों में खासकर यूज़ कर रहे हो तो पाँच से दस मिनट बाद जो है ना वो हीटिंग का इशू दे देता है। स्पेशली जब हम लोग कैमरा ऐप यूज़ करते हैं तो हीट होता है फ़ोन, ओवर हीट होता है, जो मुझे अच्छा नहीं लगा। और गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करता हूँ तो भाई पचास हज़ार रुपये में अगर सिक्सटी एफ पी एस नहीं होता तो एक गेमर्स को टारगेटेड डिवाइस नहीं होती। तो इस हार्डवेयर को अगर आप गेमिंग के पर्सपेक्टिव के हिसाब से लेते हैं तो I think कि आपको पचास हज़ार रुपये से ऊपर इस फ़ोन के ऊपर जो है वो एक्सपेंस करने की ज़रूरत नहीं है। आप तीस से पैंतीस हज़ार में कोई जी नाइन्टी सिक्स ले लें, फोर्टी एफ पी एस का गेम प्ले मिल जाता है, वहाँ पर ही आप कर सकते हैं। मुझे इस फ़ोन के अंदर थोड़ा सा हीटिंग की वजह से भी इशू लगा और जैसे जैसे हम लोग C P U throttling test को रन करते हैं इसका सी पी यू थोड़ा कंसिस्टेंट रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं फ्रेम ड्रॉप्स हल्के फुल्के प्रोवाइड करता रहा है। हमने इसको बहुत टाइम में चेक किया, तीन चार बार चेक किया, तो यहाँ पर हमें ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं। और जो जी पी यू है ना भाई वो इतना कैपेबल नहीं है कि मतलब पचास हज़ार रुपये की रेंज के अंदर अगर उसको स्पेसिफिक अगर गेमिंग के हिसाब से देखा जाए, लिया जाए तो I think एक प्रीटी डिसेंट स्पेसिफिकेशंस हैं, लेकिन पचास हज़ार के प्राइस पॉइंट पर at least Snapdragon seven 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 hundred series का कोई हार्डवेयर होता, या अगर यहाँ लगाना ही था डायमेंसिटी का कोई आप फाइव जी हार्डवेयर भी लगा सकते थे, तो मेरे ख्याल से कुछ एक्सपीरियंस बेटर हो सकता था।
वहीं आते हैं कुछ कैमरास के ऊपर भाई। अब कैमरा comparison में हमारा हमेशा से infinix के साथ लड़ाई रहती है एक्सपोजर की और डायनामिक रेंज की। फ्रंट 16 मेगापिक्सल है, रियर 108 मेगापिक्सल, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर भी डाल दिया है, लेकिन यहाँ पर इस दफ़ा पेरिस्कोपिक लेंस नहीं है। मैं इस फोन को अगर कंपेयर करता हूँ infinix 0X Pro के साथ, जो कि आज भी चवालीस पैंतालीस हज़ार रुपये में मिल रहा है, मेरे ख्याल में वो फ़ोन 1000% बेटर होगा कैमरा में से, क्योंकि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन भी है, पेरिस्कोपिक लेंस भी है। इस फ़ोन का कैमरा मुझे बहुत बेकार लगा है, 10 में से सिर्फ 3 नंबर देना चाहूँगा। एक तो एक्सपोजर का इशू बहुत ज़्यादा रहा, उसी तरीके से वीडियो स्टेबलाइज नहीं रिकॉर्ड करता और, अ, यहाँ पर जो है, अ, वो हमें एक्सपोजर वाले इश्यूज देखने को मिले हैं। साथ के साथ जो कलर रिप्रोडक्शन है ह्यूमन स्किन की, उसमें कंसिस्टेंट नहीं है, कभी डार्क कॉन्ट्रास्ट दे देता है, कभी ओवर एक्सपोज कर देता है चीज़ों को, जो कलर है उनको मेंटेन नहीं रख पाता। फ्रंट बैक पे मुझे ये चीज़ें देखने को मिली है। मैं कैमरा को ज़्यादा डिटेल में इसलिए कवर नहीं करूँगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने अपने comparison में बता दिया है कि इससे बेहतर जो है कौन कौन से फ़ोन है। एक छोटा सा कैप्शन देता हूँ, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 11 Pro, even मुझे Oppo का F21 Pro की पिक्चर्स भी इससे बेटर लगी हैं। और इस फोन के अंदर जो डेडिकेटेड स्टेबल मोड है वो ऑन करने के बाद लो लाइट में तो बहुत ही ज़्यादा अजीब सी वीडियोस प्रोवाइड करता है, डे लाइट में भी थोड़ा बहुत स्ट्रगल करता है। तो I think infinix को कैमरा पर बहुत काम करने की ज़रूरत है, इस फ़ोन को और बेहतर करने की ज़रूरत है कैमरा के हिसाब से। 50,000 एक ऐसा प्राइस पॉइंट है जहां पर जितना भी ये मिड प्रीमियम रेंज का यूज़र है वो सारी चीज़ें मांगता है, वो एटलीस्ट कैमरा भी अच्छा मांगता है, वो फास्ट चार्जिंग भी मांगता है, बिल्ड क्वालिटी भी मांगता है, एटलीस्ट वो वो फीचर मांगता है जो कि उसको, आ, अच्छा, उसका एक्सपीरियंस अच्छा करें, जो मतलब वो कंपेयर कर सके कि 70-80 हज़ार रुपये वाली डिवाइस में भी मिल जाते हैं, मतलब ऐसे लोग करते हैं खैर, लेकिन एक, अ, जो है वो डिसेंट कैमरा होना चाहिए था। कैमरा में ये फ़ोन मुझे अच्छा नहीं लगा। उसी तरीके से डुअल स्पीकर क्वालिटी की बात करते हैं तो yes, which is very improved from previous experience, uh, with Infinix, जो मुझे अच्छा लगा। अब ये क्लिप सुने, आपको अंदाज़ा हो जाएगा, मुझे बहरहाल अच्छा लगा है। Speaker quality is pretty decent. उसके साथ साथ, अ, जो फास्ट चार्जिंग है बहुत मैटर करती है, लेकिन कुछ ऑडियंस या कुछ बायर के लिए बैटरी साइज़ बहुत मैटर करता है। पैंतालीस सौ एम एच है और अगर आपको 120 वाट की चार्ज के ऊपर इसको चार्ज करना है, वो जो फ्यूरियस मोड मिलता है ना उसको ऑन करके चार्ज करना है। हमने वैसे जो बैटरी चार्जिंग टेस्ट किसका किया था, फ्यूरियस मोड ऑन करके किया था। बहुत सारे दोस्त कमेंट कर रहे थे, मैंने फ़ोन को ऑफ किया हुआ था क्योंकि कंपनी भी ऑफ करके ही टेस्ट आउट करती है। कंपनी का क्लेम ये था कि 17 मिनट में चार्ज होता है, बट भाई मेरे पास, अ, तकरीबन 30 के अराउंड जो है वो, अ, टेम्परेचर था रूम का, तो मेरे पास ये चार्ज होता है तकरीबन 22 मिनट में। और भी मैंने कुछ 22 से 27 मिनट्स में और भी मैंने कुछ टेस्ट देखे हैं जहाँ पर 22 से 27 मिनट ले जाता है। तो जो कंपनी क्लेम कर रही होती है उनका एक अपना एनवायरनमेंट होता है, एक अपनी उनकी के एस पीज होती हैं, लेकिन जो हम लोग टेस्ट आउट कर रहे होते हैं हमारे पास टेम्परेचर थोड़ा सा हाई होता है, तो प्रीटी डिसेंट टाइम। लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पर सतासठ वाट के ऊपर भी अगर पैंतालीस सौ एम एच को चार्ज करते हैं तो वो भी तीस, तीस मिनट, पैंतालीस, पैंतीस मिनट या हर 40 मिनट ले जाता है, तो 5-10 मिनट से डिफरेंस नहीं पड़ता। हाँ, लोड शेडिंग के टाइम में ये अच्छी बात है कि 10 मिनट में ऑलमोस्ट जो है ना वो बैटरी अराउंड कुछ 40 से 50% पहुंच जाती है, ये बहुत मैटर करता है। लेकिन इस फ़ोन का एक अच्छी चीज़ मुझे ये लगी है कि अगर आप कैमरा यूज़ नहीं करते, गेमिंग ज़्यादा नहीं करते, क्योंकि ये दोनों चीज़ें अच्छी नहीं है, तो बैटरी टाइमिंग अच्छी मिल जाती है। लाइक आप जो है ना इस पर आराम से एक से डेढ़ दिन बैटरी बैकअप जो है ना वो इन दोनों चीज़ों को यूज़ किए बगैर जो है ना कैजुअल यूजेज, मतलब एप्लीकेशन यूज़ करनी है, कॉल करनी है, तो वो आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। तो ये बहुत मैटर करता है। फ़ोन जो है ये नॉर्मल परफॉर्मेंस के लिए मुझे ओके लगा है। फोर जी एग्रीगेशन पचास हज़ार रुपये में डुअल बैंड होना चाहिए था, जो कि सिंगल बैंड है इस फ़ोन के अंदर। आ, बाकी कुछ और सेंसर्स की बात करते हैं तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले 10 सेकंड का है, ये भी एक कौन है। इसके साथ साथ ही आपको जो है साइड फिंगरप्रिंट माउंटेड मिलता है इन्फिनिक्स जीरो एक्स प्रो के कंपेयर में। यहाँ पर मुझे लगता है कि यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होता तो ज़्यादा चीज़ों को बेहतर किया जा सकता था। ओवरऑल ये था मेरा एक्सपीरियंस infinix के इस note 12 VIP के साथ। सिर्फ चार्जिंग का VIP है ये भाई, बाकी आपको कुछ ज़्यादा VIP वाली प्रोडक्ट्स नहीं देखने को मिलती जो कि पचास हज़ार रुपये में होना चाहिए। एटलीस्ट यहाँ पर सामने की साइड पर गोरिल्ला ग्लास का कोई अच्छी जनरेशन का प्रोटेक्शन होना चाहिए था, कैमरा ऑप्टिमाइजेशन, कैमरा की सेंसर की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए थी, और इसी तरीके से जो परफॉर्मेंस है उसमें इस फ़ोन को हीट नहीं होना चाहिए था। परफॉर्मेंस अच्छी प्रोवाइड करता तो I think कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्राइस को जस्टिफाई किया जा सकता था। राइट now अगर आप इंटरेस्टेड उसको बाने बाय करने में तो भाई सिर्फ और सिर्फ आपको जो है 120 वाट की चार्जिंग का एक प्लस पॉइंट मिलेगा, थोड़ा एज मिलेगा आपको डिस्प्ले का, बट एच डी आर होता तो ज़्यादा चीज़ों को बेहतर किया जा सकता था। ओवरऑल ये था मेरा conclusion Infinix Note 12 VIP के साथ। आपका क्या राय है do let me know in comment section. और बहुत सारे comparison हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप ज़रूर विजिट कर लीजिएगा। अपनी राय बनाने से पहले ये comparison जो है वो आपको आपका डिसीजन लेने में आसानी पैदा करते हैं, तो इसी वजह से इस तरह का कंटेंट क्रिएट किया जा सकता है, तो लाइक तो बनता है। सो, आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई unboxing, किसी नए review, किसी नए comparison के साथ। तब तक मुझे दें इजाज़त। मैं हूं अली अब्बास mastech से, Pakistan पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।